इन्फिनिक्स यार एक और अपना यार धमाकेदार डिवाइस लेके आ गया है। यहाँ पे आज लॉन्च हुआ है Infinix Hot 11 2022 वाला एडिशन, ये आपको देखने को मिलता है। इसकी इंट्रोडक्टरी प्राइस अराउंड 9000 होने वाली है और उस प्राइस में यार काफी सारी चीजें आपको इसके अंदर देखने को मिल रही है। आज की वीडियो में यार आपको इसी के बारे में थोड़ा सा इनिशियल इंप्रेशन देता हूँ, किस तरीके का आपको फोन देखने को मिलेगा। सबसे पहले क्विक सी अनबॉक्सिंग हो जाए तो इस तरीके का ग्रीन Infinix Hot 11 2022 लिखा हुआ बॉक्स है। सबसे बड़ी चीज है 6.7 इंच की full H D plus punch hole वाली डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। पीछे कुछ स्पेसिफिकेशन और मिल जाएंगे, जैसे UniSOC का T610 powerful processor है, तेरह मेगापिक्सल का कैमरा है, फिंगरप्रिंट सेंसर है और बड़ी सी बैटरी भी आपको देखने को मिल जाती है। जल्दी से इसको करते हैं अनबॉक्स। तो सबसे ऊपर रखा हुआ है हमारा प्यारा दुराला फोन, रखते हैं थोड़ा सा साइड में। इसके नीचे क्या देखने को मिलता है तो सबसे पहले आपको एक मिल जाएगा कवर, जो कि अच्छी क्वालिटी का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। उसी के अलावा एक यूजर मैनुअल भी आपको मिल जाती है और एक डॉलर का आपको यहाँ पे क्लब का कार्ड भी मिल जाता है। साथ ही साथ आपको एक टेन what का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा इन the box. Fast नहीं है लेकिन हाँ टेन what का मिलेगा। बाकी आपको एक यूएसबी टाइप सी केबल भी देखने के लिए मिल जाती है। जल्दी से सब चीज रखते हैं साइड में, जाओ साइड में और निकालते हैं भाई अपने फोन को बाहर। तो ये निकल के आ गया यार हमारा फोन। अब देखो बैक से डिजाइन दिखने में काफी ज्यादा मस्त लग रही है यार। ये जो पैटर्न्स वगैरह बन रहे हैं ना, ये खास करके मुझे काफी ज्यादा पसंद आए हैं। हालांकि ग्लॉसी डिजाइन देखने को मिलता है तो फिंगरप्रिंट्स स्मचेस काफी ज्यादा इसके अंदर आ जाते हैं एंड हेयर लाइन वाले स्क्रैचेस भी बहुत ही आराम से आपको देखने को मिल जाएंगे। ब्लैक में ये प्लास्टिक पैनल आपको देखने को मिलता है और मिडिल फ्रेम इसकी यार फ्लैट वाली दे रखी है, तो यार इन हैंड फील भी कतई मस्त वाला आपको नया वाला देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल हाथ में पकड़ने में भी बहुत भारी फील नहीं हो रहा है। I think 190 ग्राम के समथिंग का वेट आपको इसका देखने को मिलेगा। तो मैं कहूंगा इन हैंड फील या वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफी कतई मस्त वाला यहाँ पे किया हुआ है इन्फिनिक्स ने, तो वो काम काफी अच्छा है। हालांकि यार ग्लॉसी का पर्सनल मेरा फेवरेट नहीं है, लेकिन लुक वाइज बैक से दिखने में तो कतई मस्त लगता है, इतना मैं कहूंगा ग्लॉसी में। बस यार ये है ना फिंगरप्रिंट्स स्मचेस और स्क्रैचेस वगैरह थोड़े जल्दी आ जाते हैं, कवर लगा के रखो वो नहीं आएंगे।
दोस्तों मुझे पता है आप लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, अलग-अलग तरीके ढूंढ रहे हो कहां पे इन्वेस्ट करा जाए, लेकिन यार फिर से आप यहाँ पे इसमें गलती करते हो कि आप डिपेंडेंट रहते हो किसी और के आइडिया के ऊपर और अपना हार्ड अर्न मनी यार लगा देते हो गलत जगह पे। स्टॉक मार्केट कोई लक का गेम नहीं है। जब तक आप डीप एनालिसिस करके यहाँ पे अपने खुद से आप उस स्टॉक को नहीं समझते हो तब तक मैं मानता हूं इन्वेस्ट करना एक बहुत ही बेकार चीज होती है। और मुझे पता है स्टॉक मार्केट को एनालाइज करना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट होता है। इसी चीज को ओवरकम करने के लिए एक प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है tickertape, जिसमें मिलियंस लोग अभी रिलाई करते हैं, जिसकी हेल्प से आप सिंपल और इजी वे में अपने स्टॉक को अंडरस्टैंड कर सकते हो। इसकी मेन यूएसपी यही है कि यार इसका प्लेटफॉर्म का जो डेटा रिप्रेजेंटेशन है बहुत ही ज्यादा सिंपल है और बहुत ही इजी टू अंडरस्टैंड आपको देखने को मिलता है। यानी अगर आप नूबड़े भी हो बहुत ही आसान से इसमें समझ सकते हो। उसी के अलावा tickertape एक डाटा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अच्छी रिसर्च कर सकते हो, स्टॉक मार्केट को एनालिसिस कर सकते हो, साथ ही साथ म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करने से पहले आप समझ सकते हो किस तरीके से वो परफॉर्म कर रहा है। देर किस चीज की है, लिंक दिया है मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में, सिंपली जाओ, क्लिक करो और अपना एनालिसिस करो यार स्टॉक का।
उसी के अलावा tickertape- की हेल्प से आप डेली जीत सकते हो पंद्रह सौ रुपए के वर्थ के अमेजॉन वाउचर। सिंपली आपको गैस करना है कि आज के दिन में पांच बेस्ट परफॉर्मिंग और वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टॉक कौन से होने वाले हैं।
क्विक है, इजी है, लिंक दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाओ, अपने इन्वेस्टमेंट को थोड़ा और बढ़ाओ और अपनी वेल्थ को भी बढ़ाओ और सेफली ट्रेड करो।
हालांकि यार इसके अंदर आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी मिल जाता है, यानी दो सिम के साथ आप माइक्रो एसडी कार्ड भी आराम से लगा पाओगे। हेडफोन जैक मिलता है, हालांकि इसके अंदर डुअल वाला माइक का सपोर्ट नहीं मिलता है, सिंगल नीचे ही माइक आपको देखने को मिलेगा और सिंगल डीटीएस सराउंड साउंड के साथ आने वाला स्पीकर मिलेगा। लाउड है, अच्छा आपको साउंड वहां पे आ जाता है एंड हैप्टिक्स वगैरह भी आपको डिसेंट से इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो अपडेट किया है ना इस बार, देखो बैक में एकदम क्लीन डिजाइन देके साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है और बहुत ही आराम से एकदम क्विकली यहाँ पे अनलॉक हो जाता है। अब देखो सबसे बड़ा पॉइंट इसका ये है ना कि डिस्प्ले 6.67 इंच की भाई पंच होल वाली आपको दी है और बेजल्स वगैरह भी मैं कहूंगा प्राइसिंग के हिसाब से काफी पतले रखे हुए हैं। ऊपर आपको कैमरे का कटआउट भी काफी छोटा देखने को मिलेगा, बेजल्स वगैरह भी काफी अच्छे हैं। अगर डिस्प्ले क्वालिटी की सबसे पहले बात करूं तो 550 निट्स की आपको यहाँ पे ब्राइटनेस मिलती है। आउटडोर में ठीक ठाक विजिबल हो जाता है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट में जाओगे थोड़ा सा जोर जरूर से लगाना पड़ेगा अगर आप कंटेंट वगैरह देखते हो। इंडोर्स में तो आपको कोई भी इशू नहीं आता है। अगर मैं पिक्चर क्वालिटी की बात करूं, हल्के से सैचुरेटेड और कॉन्ट्रास्टी साइड में कलर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। व्यूइंग एंगल भी काफी अच्छा आपको इसका देखने को मिल जाता है। ओवरऑल अगर आप पिक्चर वगैरह देखोगे ना तो एंजॉय जरूर से इसके अंदर करोगे, इतना मैं कह सकता हूं। पिक्चर क्वालिटी आपको डिस्प्ले की क्वालिटी जो है ओवरऑल काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। लेकिन वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा तो नेटफ्लिक्स अगर यार प्राइम वीडियो पे आप फुल एचडी में कंटेंट एंजॉय करना पाओगे वो नहीं कर पाओगे। हालांकि यूट्यूब वगैरह में आप फुल एचडी में आराम से देख सकते हो मूवीज वगैरह और आईपीएल वगैरह भी अच्छी क्वालिटी में आप देख पाओगे। मैंने देखा यार अच्छी यहाँ पे लग रही थी, तो डिस्प्ले क्वालिटी वाइज मैं कहूँगा काफी अच्छा यहाँ पे काम किया हुआ है। हालांकि अगर मैं बात करूँ बैटरी की तो इसमें भी यार फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी सी बैटरी दी है और इनकी बैटरी बैकअप बहुत ही सही रहती है। मतलब आप दो दिन इसको आराम से चला सकते हो, इतना सही बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है। लेकिन जो चार्जिंग है सिर्फ 10 वॉट की मिलती है और 10 वॉट से ऊपर ये सपोर्ट नहीं करता है। बॉक्स में आपको चार्जर टाइप सी वाला देखने को मिल जाएगा, लेकिन चार्ज करने में इसको अराउंड तीन आवर प्लस टाइम लगता है, तो वो मुझे थोड़ा सा स्लो फील हुआ है यार। लेकिन मैं देखो प्राइसिंग देखा ना तो मैंने कहा यार चलो काम चला लेंगे, तो वो उस टाइप का आपको यहाँ पे चार्जिंग टेक देखने के लिए मिल जाता है। अगर अब बात करी जाए यार प्रोसेसर की, देखो इसके अंदर दिया हुआ है यूनी एसओसी का टी सिक्स वन जीरो वाला प्रोसेसर। पर्सनली मैं मानता हूं ना मीडिया टेक के प्रोसेसर के बाद ये वाला प्रोसेसर मुझे काफी सही लगा और ये वाला प्रोसेसर सस्ते दाम में मिल जाता है, तो ये वाला प्रोसेसर होता काफी सही है। डे टू डे यूजर्स में भी बहुत सही से परफॉर्म करता है। अगर मैं आपको सबसे पहले एंटूटू का स्कोर दिखाऊं या गीकबेंच का स्कोर दिखाऊं, देखो डिसेंट सा आपको देखने को मिल जाएगा, बहुत ओवर टॉप वाला स्कोर नहीं है। लेकिन डे टू डे यूजर्स जो मेन चीज रखती है ना वो मुझे इसकी काफी सही लगी है। बहुत ही कम स्लगिशनेस पता चलेगा, बहुत ही कम जिटर्स वगैरह आपको पता चलेंगे। यूआई के अंदर ऑप्टिमाइजेशन जो प्रोसेसर के साथ इन्होंने बहुत ही अच्छा करा हुआ है। मतलब तीन चार ऐप भी मैंने बैकग्राउंड में खोल के इसको चलाया है यार, कहीं भी ऐसा फील नहीं हुआ कि फोन हैंग हो गया हो या फोन एकदम स्लो हो गया हो, ओपन होने में एकदम धीरा लग रहा हो।
कहीं भी वो चीज पता नहीं चली। तो यार प्रोसेसर यहाँ पे काफी सही मिलता है और I think यार यही होगा इस प्राइस पॉइंट में, जो कि आपको यार बैलेंस और अल्ट्रा की भी सेटिंग दे सकता है बीजीएमआई के अंदर। लेकिन आप स्मूथ और अल्ट्रा में जाके खेलोगे ना तो वहां पे खेल पाओगे यार बीजीएमआई अच्छी तरीके से यहाँ पे आप खेल सकते हो। बाकी गेमिंग तो अच्छी सेटिंग में कर लोगे, लेकिन यार इसके अंदर जायरोस्कोप नहीं देखने को मिलता है, तो अगर आप जायरो प्लेयर हो तो वो उतना अच्छी तरीके से आपको यहाँ पे हैंडल नहीं कर पाता है। अगर थोड़ी और कम सेटिंग भी करोगे ना तो मैं कहूंगा बहुत ही अच्छा इसके अंदर इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से आप बीजीएमआई यहाँ पे खेल पाओगे। हालांकि यार 12 नैनोमीटर बेस्ड है ना, थोड़ा बहुत ये हीट जरूर से हो जाता है। लॉन्ग टर्म में अगर आप खेलोगे तो 41 42 के पास जाता है या टेम्परेचर, वो चीज एक आपको नोट डाउन पूरी करके रखनी चाहिए कि हाँ ये चीज जरूर से होगी, लेकिन प्राइस पॉइंट के हिसाब से एक कई मस्त वाला आपको प्रोसेसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। उससे बड़ी चीज मुझे लगता है ना इसकी जो यूआई की ऑप्टिमाइजेशन है, चार और चौसठ जीबी रैम कॉम्बिनेशन में जरूर से आता है, लेकिन इसके अंदर यूआई जो दी हुई है ना Android 11 base XOS lite UI है। अब इसको यार रूप थोड़ा सा बदल गया है, इसका नया रूप आ गया है। आपको देखो कंट्रोल पैनल दिखाऊंगा यहाँ पे यार, नोटिफिकेशन पैनल दिखाऊं, स्टॉक वाला पूरा फील आपको देता है। सेटिंग्स मेनू में आपको जाके दिखाऊं, पूरी स्टॉक वाली फील देता है यार। इन्होंने यहाँ पे बस थोड़ा बहुत चेंज किया है अपने लॉन्चर को लगा के, बाकी यार आपको स्टॉकिश वाला फील देता है। कतई मैं कहूं मैं एकदम खुश हो गया था मैं इसे देख के। लेकिन हाँ थोड़े बहुत जो ब्लोटवेयर हैं वो जरूर से आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। उस पर वीडियो बनाई थी मैंने कैसे हटा सकते हैं, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। उसी के अलावा आपको इसके अंदर जो एड्स वगैरह वाली समस्या थी ना काफी हद तक कम हो गई है। अब मुझे यार जैसे नोटिफिकेशन इनके बहुत ज्यादा आते रहते थे वो नहीं आए, कभी कुछ खेलते खेलते यार कोई चीज इंस्टॉल करो तो उस पर पॉपअप आ जाता था, वो नहीं आया है अभी तक। उस चीज को मामलों में इन्होंने काफी ज्यादा इंप्रूव कराया। एंड जहां भी एड्स आपको दिखते हैं ना उनके पास में बटन आपको दिख जाता है कि इसको आप बंद करने का, तो वो भी चीज मैं कहूंगा कि पास ही पास में सब चीज दी है, तो एड्स वाली समस्या से भी आप बहुत ही आसानी से इसके अंदर बच सकते हो। वो चीज भी मुझे काफी ज्यादा बेटर लगी है। और यूआई की ऑप्टिमाइजेशन तो मैं कहूंगा एक नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और मार्च का सिक्योरिटी पैच भी आपको मिल जाएगा, फीचर्स वगैरह भी ठीक ठाक से आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। हालांकि कुछ फीचर्स जरूर से इनके कम हुए हैं जो कि आपको पुरानी इनकी यूआई में देखने को मिलता था, तो ऑप्टिमाइजेशन देने के चक्कर में और बहुत सारे लोग उसकी बुराई कर रहे थे XOS की, तो उन्होंने थोड़ा सा चेंज किया है, फीचर्स वगैरह को थोड़ा सा यहाँ पे आपको कम करके दिया है। लेकिन यार ओवरऑल मुझे काफी सही लगी है। एंड हाँ, इसके अंदर गूगल डायलर नहीं मिलता है, इनका ही गूगल डायलर आपको मिलेगा जो कि कॉल रिकॉर्डिंग करते टाइम बोलता नहीं है कि कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है, तो वो एक अच्छा पॉइंट मेरे हिसाब से आपके लिए यहाँ पे हो सकता है। इन दी एंड बात रही कैमरा की, तो बैक में तेरह मेगापिक्सल का मेन सेंसर आपको मिलेगा, दो मेगापिक्सल का डेप्थ है और फ्रंट में एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। अब यहाँ पे कैमरा यूआई भी काफी ज्यादा इनकी चेंज हुई है, अभी उतनी ज्यादा ऑप्टिमाइज मेरे हिसाब से नहीं हुई क्योंकि थोड़ा सा आ, मैं कहूंगा स्मूथ वो फील नहीं देती है और कभी कभी शटरीनेस थोड़ी सी हो जाती है और फोटो क्लिक करो ना और अपने फोन को हिला लो ना तो शटर स्पीड जो है इसकी काफी स्लो लगती है, तो बहुत ज्यादा ब्लरी फोटोज भी आ जाती हैं। लेकिन यार यहाँ पे मैं बात करूं तो फुल एचडी में आप वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह भी कर सकते हो और पोर्ट्रेट मोड वगैरह सब आपको मिल जाता है। आउटडोर में अगर आप फोटोज वगैरह खींचोगे तो मैं कहूंगा एक बैलेंस टाइप की आपको फोटोज मिलती है, ना ही ओवर सैचुरेट करता है ना ही ये डल करता है। डायनेमिक रेंज भी डिसेंट से आपको देखने को मिल जाएगा एंड डिटेल्स वगैरह भी ठीक ठाक से आपको देखने को मिल जाती है। इवन पोर्ट्रेट मोड का एज डिटेक्शन भी मुझे काफी ज्यादा सही लगा इसका। आउटडोर वगैरह में तो फोटोज वगैरह काफी अच्छी तरीके से निकाल लोगे। इंडोर में मैं कहूंगा एवरेज टाइप की आपको फोटो मिलती है, इतनी ज्यादा डिटेल वगैरह नहीं मिलती है। लेकिन इंडोर के हिसाब से अगर आप लो लाइट में काफी ज्यादा जाओगे तो वहां थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन अगर लाइटिंग वगैरह ठीक है तो अच्छी फोटो आपको यहाँ पे प्राइस पॉइंट के हिसाब से मैं कहूंगा निकाल के दे देगा। फ्रंट कैमरा भी इसी तरीके से है, अच्छा ठीक ठाक सा आउटडोर लाइटिंग में फोटोज वगैरह निकाल देता है, डिटेल्स वगैरह भी ठीक ठाक सी आपको देखने को मिल जाती है।
और अच्छे कलर्स वगैरह के साथ भी आ जाता है। डायनेमिक रेंज थोड़ी सी इंप्रूव करी जा सकती है, लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूँ ना कैमरास वगैरह आपको बैलेंस पॉइंट पे देखने को मिलेंगे, ना ही मैं कहूँगा बेकार है, ना ही कहूँगा बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन प्राइस पॉइंट के हिसाब से मैं कहूँगा अच्छे आपको यहाँ पे बैलेंस वाले कैमराज वगैरह मिल जाते हैं। कोई निराशा आपको नहीं होगी अगर आप इस फोन को ऐसे तरह से लेते हो तो। ओवरऑल यार अगर देखो ये आठ नौ हज़ार रुपये पे आता है, नौ हज़ार के प्राइस पॉइंट पे, आई कैन से यार एक मस्त वाली चॉइस आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। सबसे सही चीज़ है परफॉर्मेंस, गेमिंग वगैरह अगर आप करते हो वो चीज़ काफ़ी अच्छी आपको मिल जाएगी। एंड डिस्प्ले मैं हमेशा मानता हूँ कि यार फुल एच डी प्लस ज़्यादा बेटर रहती है अगर आप एच डी प्लस में नाइन्टी हर्ट्स आपको मिल रही है। क्वालिटी वो जो पिक्सलेटेड वाली डिस्प्ले रहती है ना, वो चीज़ मज़ा नहीं आती है। और इस प्राइस पॉइंट पे खासकर कि नाइन्टी हर्ट्स भाई कोई अच्छा तरीके से वर्क नहीं करता है, फुल एच डी वाली पे ज़्यादा बेटर आपको देखने को मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। कोई क्वेश्चन है तो वो भी कमेंट में मुझे जरूर से बता देना। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.